Dear aspirant, Manu Academy में आप सभी लोगों का स्वागत है। हमारा डिस्कशन होने वाला है बीपीएससी के मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर का जो पेपर था आपका एक्ट एंड रूल का, बेसिकली वो पोर्शन हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। सारे क्वेश्चंस के आगे मैंने उस क्वेश्चन से रिलेटेड जो डिटेल है एक्ट एंड रूल के वो लिख दिए हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा नहीं, थोड़ा थोड़ा डिस्कशन करते चलेंगे। और ये डिस्कशन उनके लिए है जो फ्यूचर में वैकेंसी आएगी। आपको तो पीडीएफ इसका मिल जाएगा Telegram चैनल पे, Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना है आपको at the rate Manu academy, वहाँ पे इसकी पीडीएफ, ये जो पीडीएफ है आपको मिल जाएगी, वहाँ से आप मैच कर पाओगे। पर फ्यूचर में अगर कोई देखता है तो उसको थोड़ा सा डिटेल समझ में आएगा, क्योंकि पीडीएफ जरूरी नहीं है सबके पास पहुँचे। फर्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से थोड़ा सा डाउटफुल लग रहा है, क्योंकि जो आपका बीएमवीआर है वो कहता है कि जो चैप्टर थ्री एंड फोर है, मतलब लाइसेंसिंग और व्हीकल रजिस्ट्रेशन का जो मैटर है, उस केस में जो अपीलेट अथॉरिटी होता है वो होता है district magistrate. But district magistrate जैसा कोई ऑप्शन है नहीं यहाँ पे, इन्होंने दिया है मोबाइल मजिस्ट्रेट जुडिशियल। ठीक है, तो मे बी इस क्वेश्चन में कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, इनको देना चाहिए था district magistrate as per the BMVR question है ये। क्वेश्चन नंबर सेकंड है an application for the assignment of new registration mark. यहाँ पे जो दिया गया है आपको ना यूएस, इसका मतलब होता है अंडर सेक्शन 47(1)। यहाँ पे सारी चीजें मेंशन किया गया है, बट क्या क्या चाहिए वो आपको मेंशन किया गया है आपके सेक्शन 48 में। हम मोटर व्हीकल एक्ट की बात कर रहे हैं, कई सारे लोग कंफ्यूज होंगे, हालांकि आप लोगों ने पढ़ा है, आप नहीं होगे, बाद में जो देखेगा हो सकता है हो जाए। तो मोटर व्हीकल एक्ट 1988 की बात कर रहे हैं, उसके सेक्शन 48 के हिसाब से ऑप्शन हो जाएगा आपका नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। ये सारी चीज़ें मैंने जब मोटर व्हीकल एक्ट डिस्कस किया है वहाँ पे है, बट यहाँ पे थोड़ा थोड़ा ब्रीफ डिस्कस करते हुए चलते हैं। In case of death of owner, अगर मान लीजिए ओनर को कोई प्रॉब्लम हो जाती है, ओनर डेथ कर जाता है, तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि जो उसका सक्सेसर होगा, मान लीजिए जो उसका लड़का हो गया, जो भी उसकी प्रॉपर्टी लेने वाला है, विदाउट ट्रांसफरिंग द ओनरशिप कितने टाइम तक वो उसका यूज़ कर सकता है। तो ये बात करना है basically central motor vehicle rule 1989 के रूल 56 की, जिसमें मेंशन किया गया है कि थ्री मंथ तक इसके बाद उनको रजिस्ट्रेशन या ओनरशिप ट्रांसफर करना पड़ता है, जिसके लिए जो भी प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो सबमिट करना होता है। For obtaining no objection certificate in respect of the motor vehicle for the purpose of section. अब ये ना मैं पेपर के बारे में कहूँ तो इससे बेकार पेपर नहीं बन सकता था। मतलब जिन्होंने भी पेपर बनाया ना, ना ही इसमें कोई लॉजिक है, ना ही वो क्वेश्चन को ट्विस्ट करने की कोशिश किए हुए। सिंपली एक्ट को उठा लो, रूल को उठा लो, वहाँ से दो चार वर्ड को क्या कर दो, गायब कर दो, फिर filling fill in the blanks जैसे बना दो, या फिर वहीं से दो चार ऑप्शंस उठा लो और डाल दो नीचे। तो ये बहुत ही बेकार पेपर बनाया गया है, जिसने भी बनाया है काम चोरी किया है। इस टाइप के पेपर जनरली होता नहीं है।
थोड़ा तो लॉजिकल बनाना चाहिए। अब यहाँ पे ये पूरा पेपर आपका मेमोरी बेस्ड है, अगर आपको याद है चीज़ें तो आप कर पाओगे, नहीं याद है तो आपने सारा पढ़ा हुआ है, अंडरस्टैंडिंग है आपके पास पूरे मोटर व्हीकल एक्ट का, CMVR का, BMVR का, बट अंडरस्टैंडिंग से आप क्वेश्चन को नहीं कर सकते हो, क्योंकि सिंपल सिंपल इन्होंने एक्ट कहीं पे डाल दिया, कहीं पे रूल डाल दिया। जैसे कि यहाँ पे देखोगे एक्ट, एक्ट मेंशन किया गया है, अब आपको याद नहीं है तो नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बेसिकली पोल्यूशन अंडर कंट्रोल है, which are, which of the following documents is not necessary. तो ये सारा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं एनओसी के लिए, पीयूसी नहीं चाहिए होता है एनओसी देने के लिए, मतलब नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देने के लिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, for the purpose of rule 63। अब देखो अगेन यहाँ पे रूल मेंशन किया गया है, तो जब आप 63 का 1 देखोगे तो वहाँ पे मेंशन किया गया है। अगेन यहाँ पे यूएस मेंशन है, इसका मतलब ही होता है अंडर सेक्शन 56, ठीक है, जहाँ पे फिटनेस सर्टिफिकेट की बात किया गया है। तो letter of authority granted by the registering authority, मतलब तब तक आप नहीं कर सकते हो ना, आप कैसे ऑथराइज हो कि आप किसी व्हीकल को ये सर्टिफिकेट दे सकते हो, तो डेफिनेटली आपको ऑथराइज होना पड़ता है, और वो ऑथराइजेशन आपको कहाँ से मिलता है, रजिस्टरिंग अथॉरिटी से मिलता है। अब हर स्टेट का रजिस्टरिंग अथॉरिटी का जो पावर होता है वो अलग अलग लोगों के पास होता है, किसी के पास आरटीओ है, किसी के पास एआरटीओ है, नाम अलग अलग होता है बेसिकली। आ, किसी के पास रीजनल ट्रांसपोर्ट बोलते हैं, कोई कहीं पे कुछ होता है, कहीं पे कुछ होता है, that is not a matter. जो भी रजिस्टरिंग अथॉरिटी है, जो व्हीकल को, जब व्हीकल का रजिस्ट्रेशन होता है तो जिसकी साइन सील लगती है उसकी हम लोग बात कर रहे हैं। सिक्स है, a car which is more than 50 year old, ये विंटेज कार की बात कर रहे हैं, तो अगेन यहाँ पे रूल मैंने मेंशन कर दिया है, CMVR का रूल 92 का सी है, जहाँ पे प्रोवाइडेड करके दिया हुआ है ना, प्रोवाइडेड करके दिया हुआ है कंडीशंस, ठीक है। तो वहाँ पे है कि कार एक मतलब इफेक्टिव ड्राइवर के कंट्रोल में होनी चाहिए, विंटर कार रैली वाली बात हो रही है। तो जो विंटेज कार होती हैं उनके लिए अब रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस भी आ गया है, आप रजिस्टर करवा सकते हो, हाँ, बट उन व्हीकल का आप पब्लिक प्लेस पे यूज़ नहीं कर सकते हो, कहीं रैली वैली है वहाँ पे लेके आप जा सकते हो। तो यहाँ पे ऑप्शन वन हो जाएगा। सेवन है, the overall width of the motor vehicle is measured at the right angle. अब देखो यहाँ पे अब ये क्वेश्चन का आंसर कौन देगा भाई, कितने कौन आदमी इसको याद करके रखा होगा ऐसे। तो यहाँ पे जो मेंशन किया गया है अगेन ये, ये जो एक्सिस है एंड परपेंडिकुलर प्लेन है, यहाँ पे मैं आपको CMVR वाला पोर्शन लिखना भूल गया हूँ कि ये CMVR का है बेसिकली। CMVR में भी आपको पता है ना कि सारे डायमेंशन व्हीकल की कैसी होनी चाहिए, उस सबके बारे में मेंशन किया गया, कौन कंपोनेंट कहाँ लगना चाहिए, तो वो सारी कंडीशंस वहाँ पे हैं। तो ये भी CMVR का क्वेश्चन है।
चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका द स्टॉपिंग डिस्टेंस फार्मूला, ये अगेन सीएमवीआर का क्वेश्चन है। सीएमवीआर का जो रूल है 96, 96 का जो सब रूल 7 है वहां पे देखोगे तो ये फार्मूला आपको मिल जाएगा, जहां पे वी वेलोसिटी है और डी आपका डिस्टेंस है। ब्रेक के बारे में बताया गया ना कि ब्रेक लगाने के बाद भाई मिनिमम कितना दूरी पे रुक जाना चाहिए, नहीं तो कंपनी वाले कुछ भी ब्रेक लगाने लगेंगे, ठीक है। तो एक स्टैंडर्ड सेट किया जाता है कि आपके ब्रेक के इफेक्टिवनेस इतना तो होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 9 है एज पर रूल 129A। अगेन देखो यहाँ पे वो चीजें मेंशन किया गया है। तो गुड्स कैरीज, जो मतलब ऐसी व्हीकल जो डेंजरस गुड्स कैरी करती हैं वहां पे ये लगा होना चाहिए। अगेन ये सीएमवीआर का है। सीएमवीआर का जो अमेंडमेंट आया था 1993 में, तभी से इसको फिक्स कर दिया गया है। मतलब वो रूल आने के छः महीने बाद सारी व्हीकल में लग गया, मतलब बहुत पुरानी बात है ना ये, आप देख लो काफ़ी पुरानी बात हो गई है, थर्टी ईयर अराउंड ओल्ड। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन है। अगेन आपको यहाँ पे सारी चीज़ें मैच करनी है। इस पे मैंने मैंने भी काफ़ी क्वेश्चन इस पे पूछे हुए थे क्योंकि मेरे हिसाब से इस ये, मेरे हिसाब से भी ये टॉपिक इंपॉर्टेंट था, तो होप सो आप मैच कर पाओगे। जो क्लास लेवल है, जो सीएमवीआर का रूल 137 है, वहाँ पे सारी चीज़ें मेंशन किया गया है, तो ऑप्शन इसका सी है। एज सच मैं बस ये बेसिक डिटेल आपको ये दे रहा हूँ क्योंकि कई सारे लोग फिर बाद में मैसेज करने लगते हैं कि सर इसका क्या है, ये कहाँ से आ गया, ये इसका मतलब क्या है, इसका रूल कहाँ पे मिलेगा, तो इसलिए मुझे लगा कि थोड़ा सा मैसेज करके काम कर लेते हैं। As as per rule 14X the term visitor, अब मीनिंग्स दिए गए हैं, ठीक है। तो कोई आदमी है जो अपनी व्हीकल इंडिया में लेके जाता है, इंडिया का कोई आदमी है अपनी व्हीकल दूसरे में लेके जाता है, जैसे कि उनके पास इंटरनेशनल परमिट होती है। बहुत सारे देश जिनके पास जो जिनेवा कन्वेंशन साइन कर रखे हैं वो इंटरनेशनल परमिट को एक्सेप्ट करते हैं कि अगर कोई आदमी है आपके यहाँ ड्राइविंग करता है तो इसका मतलब ये थोड़ा नहीं हो कि हमारे देश में आकर ड्राइविंग भूल जाएगा। तो एक कंटिन्यूटी मेंटेन करने के लिए जिनेवा कन्वेंशन बनाया गया था, तो वन ईयर का होता है, यहाँ पे मेंशन किया गया है, रूल ऑलरेडी इन्होंने मेंशन कर रखा है, तो वन ईयर के लिए होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, Advertising matter on the certificate of insurance. Insurance की जो कॉपी आती है ना, वहां पे एडवर्टाइजिंग आपको नजर आ जाएगा, कई बार लोग करते हैं, तो उस एडवर्टाइजिंग को लेके भी रूल है। ऐसा कहा जाता है कि कोई भी एडवर्टाइजिंग नहीं होनी चाहिए आपके इंश्योरेंस का जो सर्टिफिकेट होता है उस पर कोई भी एडवर्टाइजिंग इन द सेंस की आ, कुछ ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए जो पेड प्रमोशन की बात करती हो ना, तो वो नहीं होना चाहिए। कहाँ पे मेंशन है ये? आपके मेंशन है सीएमवीआर के रूल 145 में। तो यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि अलाउ है फेस पे या बैक पे, वहाँ पे सिंपली मेंशन है कि ना ही फेस पे अलाउ है ना ही बैक पे अलाउ है।
क्वेश्चन नंबर 13 है, as per rule 149 any person authority और authorised insurer shall be furnish request information to state government and is authorised police officer. ठीक है, तो यहाँ पे बेसिकली है सेंट्रल गवर्नमेंट अथोराइज होती है, स्टेट गवर्नमेंट अथोराइज होती है, या फिर कोई भी आदमी जिसको स्टेट गवर्नमेंट अथोराइज करती है वो बेसिकली ये कर सकता है। ठीक है, आपको पता है कि अलग अलग सेक्टर में क्या होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर अलग होता है, स्टेट गवर्नमेंट को पावर अलग होता है। स्टेट गवर्नमेंट किसी को अपॉइंट करती है, किसी को सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है एज पर द रिक्वायरमेंट। तो ये हो गया आपका इंश्योरर के रिलेटेड है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका बी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, which are the qualities of good driver, क्या क्वालिटी होना चाहिए? तो डेफिनेटली यहाँ पे सारे हैं, सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, डिफेंसिव ड्राइविंग करना चाहिए, डिफेंसिव मतलब बच के चलाना चाहिए, ऐसा नहीं कि ऑफेंसिव सबको उड़ाते हुए जा रहा है। व्हीकल के बारे में नॉलेज होना चाहिए, ऐसा नहीं कि बीच में व्हीकल खराब हो गई तो फिर भाई साहब छोड़, थोड़ा मोड़ा कोई ब्रेकडाउन होता है तो इतना बेसिक नॉलेज आपके पास होना चाहिए कि आप उसको कर पाओ। क्वेश्चन नंबर 15 है, एज पर रूल 31F, रूल की बात कर रहे हैं, जहां पे भी रूल मेंशन्ड है, अब वहां पे बीएमबीआर भी आ सकता है, सीएमवीआर भी आ सकता है, बट बाय डिफॉल्ट इन्होंने सीएमवीआर लिया हुआ है, क्योंकि हो सकता है इन्होंने, मैंने देखा नहीं, बट हो सकता है आपके बीएमबीआर में डेफिनेशंस दिया गया हो कि जहां पे हम रूल लिखेंगे उसका मतलब होगा सीएमवीआर, शायद ऐसा होगा, नहीं होगा तो उनकी गलती है, फिर पूरा मेंशन होना चाहिए। As per rule 31F which of the following are type of junctions, तो ये सारी चीजें वहां पे मेंशन है। वाई जंक्शन होता है, फोर आर्म जंक्शन होता है, स्टगर्ड जंक्शन होता है, ये कंट्रोलर जंक्शन नहीं होता है, ठीक है, कंट्रोल्ड एंड अनकंट्रोल्ड जंक्शन होते हैं, जो एडिशनल है मैंने यहाँ पे मेंशन कर रखे हैं। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, 1 हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16 है, अब ये इतना बड़ा स्टेटमेंट है, पढ़ने की क्या समझ में नहीं आ रहा। For the purpose of settlement of the claim under the rule 158 which met out the fund of authority shall be compiled with the direction of, ठीक है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और जो क्लेम सेटलमेंट ट्रिब्यूनल होते हैं सारे के हिसाब से होता है। तो कहाँ पे मेंशन है settlement of the claim, that is 158, CMVR का रूल 158, तो ऑप्शन है आपका डी। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका 18 है, ये भी यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया है, सीएमवीआर का रूल 76 का सब रूल 6 है, और जो डिप्लोमेट्स होते हैं उनके लिए सीडी वर्ड यूज किया जाता है, ठीक है। और ये जो होता है ये मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर जो होती है वो ये नंबर अलॉट करते हैं, और ये बाकी जो लास्ट के 4 डिजिट होते हैं ये अलॉट किया जाता है बाय द रजिस्टरिंग अथॉरिटी। और इन सब पे मैंने सेपरेट वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है कि किसको कौन सा नंबर क्यों दिया जाता है, कैसे दिया जाता है। The validity of fitness of the new transport vehicle, ये सब तो क्वेश्चन मैंने कई बार पूछा है कि अगर आपकी व्हीकल 8 साल से कम है तो फिटनेस सर्टिफिकेट 2 साल के लिए वैलिड रहेगा, 1 साल से ज़्यादा की है तो फिर 1 ईयर के लिए वैलिड रहेगा।
अब ये मैं भूल गया हूँ, अगेन कई बार दिमाग में नहीं आया, मतलब छूट गया, ठीक है, जो बहुत ऑब्वियस था वो छूट गया शायद, ठीक है, वैसे लिख देना चाहिए था, बट मुझे लगा कि ये कई बार हमने किया है, बहुत बार टेस्ट सीरीज में पूछा हूँ, प्रैक्टिस क्वेश्चन में दिया हूँ, तो आपको ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where vehicle covered by the tourist permit is placed by another the latter of vehicle shall not be more than the two year, ठीक है, two year old, that is CMVR rule 82, तो 82 में मेंशन है। होप सो कि आप क्रॉस चेक करना चाहते हो तो क्रॉस चेक कर लेना। क्वेश्चन है अगेन बहुत क्वेश्चन इन्होंने पूछ लिया, सीएमवीआर से 20 क्वेश्चन पूछा हुआ है। यहाँ से आपका बीएमबीआर स्टार्ट होता है। हाँ, who shall be licensing authority, तो कौन होता है licensing authority? District transport transport officer होता है, ठीक है। बीएमबीआर का जो डेफिनेशन वाले रूल है उसमें दिया गया है आपके। Who amongst the following can not be a testing officer, इसमें से टेस्टिंग ऑफिसर कौन नहीं हो सकता है, ठीक है, तो सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस नहीं हो सकता है, बाकी सारे लोग टेस्टिंग ऑफिसर होते हैं। कहाँ पे मेंशन है? बीएमबीआर रूल 4 में मेंशन है। अब मैं थोड़ा सा फास्ट करता हूँ क्योंकि ये सारे बीएमबीआर के रूल 10 में ये जो क्वेश्चन दिया गया है कि ऑटोमोबाइल एसोसिएशन ऑफ इंडिया, ठीक है, ये नहीं है, बाकी सारे हैं, साउथर्न, वेस्टर्न, ईस्टर्न, यूपी का जो है ये सारे हैं, जो यहाँ पे नहीं है वो मैंने मेंशन कर दिया है। और यहाँ पे बात बात कर रहे हैं ये ड्राइविंग टेस्ट की, अगर ये सर्टिफिकेट देते हैं तो आपको ड्राइविंग टेस्ट नहीं देना पड़ता, माना जाता है कि आपको व्हीकल चलाने आती होगी। बीएमबीआर का रूल 11 की बात कर रहे हैं आपके क्वेश्चन 24 में, द फोटोग्राफ्स पे सील किसकी लगती है? लाइसेंसिंग अथॉरिटी की लगती है, और लाइसेंसिंग अथॉरिटी कौन होता है? डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट ऑफिसर होता है, ठीक है, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आपका? बी हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर है आपका 25, बीएमबीआर रूल 16 की बात किया जा रहा है यहाँ पे, only perform duty in emergency, मतलब आपको कहा गया है कि the driver of the public service vehicle shall be cleanly dressed but state government may exempt, किसी किसी केस में आपको एग्जेम्प्ट किया जा सकता है। अब कोई इमरजेंसी आ गई तो आप थोड़ा नहीं कि कपड़ा क्लीन नहीं है, पहने नहीं पहने, ड्रेस पहने नहीं, आप इमरजेंसी देखोगे, ठीक है, या फिर ट्रेनिंग पीरियड में ऐसा आप कर सकते हो। कहाँ पे मेंशन है ये? बीएमबीआर के रूल 16 में मेंशन है। Which schedule amend to the Bihar motor vehicle 1922 अरे 1992 deal with the display of the batches, तो ये बात करता है। ये क्वेश्चन एक्सपेक्टेड थे, ये सारे क्वेश्चंस कराए गए हैं पहले से भी, ठीक है। मुझे लगता है कि मैंने जो टेस्ट सीरीज कराया था, जो एमसीक्यू करवाया है डिस्कस करते टाइम, ये सारे क्वेश्चंस वहाँ पे हैं। तो शेड्यूल 2 है, बीएमबीआर का रूल 19 है। 27 पे आ गए हैं, as per Bihar motor vehicle rule provision of chapter 2 of the act shall not apply to the driver of road roller। साफ साफ मेंशन किया गया है बीएमबीआर के रूल 2 में, इनको एग्जेम्प्ट किया जाता है उससे, ठीक है।
28 BMVR 25, तो ये सारे क्वेश्चन तो एक्सपेक्टेड थे, कुछ क्वेश्चन एक्सपेक्टेड हैं कि ऐसा आना चाहिए, बट कुछ क्वेश्चन एकदम से ऐसा लग रहा है कि बस मतलब कुछ भी बना दिया गया है कि चलो दो, एक पैराग्राफ कॉपी कर लो, उसमें से दो चार वर्ड कट कर लो और बन गया question. As per the rule 25 chapter 3, who is empowered to hear appeal against the order of licensing authority? तो डेफिनेटली कौन होता है, डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होता है, क्योंकि ये क्या होता है, अपीलेट अथॉरिटी होता है। बीएमबीआर रूल 25 में मेंशन किया गया है, you can cross check. Next जो क्वेश्चन है आपका, for the grant of conductor licence which of the following statement is correct. Conductor licence की बात हो रही है, the applicant process to the good moral, ये दिया गया है बीएमबीआर के रूल 31 में दिया गया है कि क्या क्या होना चाहिए आपके पास, तो अब इसलिए यहाँ पे दोनों ऑप्शन सही हैं। For the purpose of rule 44 who may exempt from the payment of the fee, तो स्टेट गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि किसको ये एग्जेम्प्ट कर सकते हैं। जनरली ये सारी चीजें वहां पे मेंशन हैं, किसी इंडिविजुअल को भी किया जा सकता है, पूरी तरीके से किया जा सकता है, पार्शियली भी किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 31 है, अगेन आपके बीएमबीआर का जो रूल 50 है, 52 का सब रूल 2 का सब जो क्लॉज दिया गया है उसमें ए, तो ये सारी चीजें मेंशन है वहां पे, चेचिस नंबर मेंशन होना चाहिए सारी, तो off all of the above हो जाएगा ना। और जो आपका मैक्सी कैब मोटर कैब होता है उसमें चेचिस की जगह पे रजिस्ट्रेशन नंबर मेंशन होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 32 है, नॉट लेस देन कितना, 10 days notice shall be given of any meeting. ये भी सिंपल क्वेश्चन है, पूछा जा सकता था क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन प्रेडिक्टेबल होते हैं कि हाँ इस टाइप के क्वेश्चन पूछेंगे। कोरम वाला क्वेश्चन मैंने पहले ही कहा था, कितने लोग प्रेजेंट होने चाहिए, नोटिस कितना दिन का देना चाहिए, किसको नॉमिनेट किया जा सकता है एज चेयरमैन, ये सारे क्वेश्चन एक्सपेक्टेड थे, तो ये भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। कहाँ पे मेंशन है वो ऑलरेडी 65 का 2, बीएमबीआर रूल 65 सब रूल 2, बीएमबीआर 65 का सब रूल 5 में मेंशन किया गया है, दो आदमी प्रेजेंट होना चाहिए तब कोरम पूरा होगा, उस दो आदमी में से एक चेयरमैन होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन नंबर 34 है, the state transport authority may delegates its power to, again दोनों ऑप्शन है आपका बीएमबीआर 68 का 1, मतलब यहां से इन्होंने सिक्वेंसली एक एक बीएमबीआर के रूल्स ले लिए हैं, वहां से क्वेश्चन बना लिए हैं। जो आपका 35 है, एज पर द रूल 81, यहाँ पे भी रूल मेंशन किया गया। अब देखो इस टाइप का जो क्वेश्चन होता है ना, जहाँ पे रूल्स डायरेक्टली पूछ लिया है, कोई लॉजिक कोई सेंस नहीं है, तो ये टाइप के क्वेश्चंस को अगर आपने याद कर रखा है सारा कुछ तो ठीक है कर पाओगे, अदरवाइज तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो which of the following referred as the original transport authority, तो यहाँ पे मेंशन किया गया है साफ साफ इन इन्वर्टेड कामा में ओरिजिनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के बारे में, रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी है, ठीक है।
तो ये फॉर किसके है, ये जो मोटर व्हीकल एक्ट है आपका 1988 का जो सेक्शन 88 है उसके रेफरेंस में ये बात कर रहे हैं रूल 81 का। जो बिहार का रूल 81 है वो बात करता है जो हमारा मोटर व्हीकल एक्ट का सेक्शन है उसके 88 के रेफरेंस में, ठीक है। तो ओरिजिनल अथॉरिटी कौन होती है आपका, that is regional transport authority. Question number 36 है, ये भी BMVR 66 का सब रूल 3 है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका 6, एटलीस्ट 6 होनी चाहिए। टोटल मीटिंग कितनी होती है, 12 होती है, मतलब 50% आपकी प्रेजेंस होनी चाहिए। 7 है, 37 है as per the rule 90, taximeter the state transport commissioner, ठीक है, ये अप्रूव करते हैं, उसके बाद उसको प्राइमरी या रफ टेस्टिंग के लिए भी भेजा जाता है। शायद रफ टेस्टिंग पे भी क्वेश्चन था। Which of the following is are the correct, इनमें से कौन सा सही है? तो ऑप्शन है आपका डी, मतलब सारे सही हैं। ऑल मेंबर पब्लिक, मतलब कोई भी कंप्लेन वम्प्लेन से रिलेटेड है, शायद मीटर के कंप्लेन से रिलेटेड, अप्रूवल से रिलेटेड, तो कोई भी कर सकता है इनमें से, ठीक है। तो ऑल आर एबव. और यहाँ पे किस, कहाँ पे ये मेंशन है, तो ये भी मैंने दिया हुआ है, BMVR का रूल जो 100 है वहां पे मेंशन किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, which of the following option is true regarding the employment on the agent for the sale ticket. तो पहले बात है यहाँ पे कि उसकी एज क्या होनी चाहिए उसके बारे में है, तो एज 20 ईयर होना चाहिए जो कि 18 दिया है, तो इसलिए ये ऑप्शन गलत है, ठीक है। Minimum age hold licence is 18 year, नहीं 20 year. Minimum age of the hold licence is 21 year, नहीं ये भी गलत है क्योंकि 20 है, ठीक है। An agent may hold more than one, नहीं, एक ही लाइसेंस होल्ड कर सकते हैं, इसलिए ये भी गलत है, तो यहाँ पे कोई ऑप्शन सही नहीं है। BMVR का जो 1110 रूल है उसका सब रूल 2 है, उसके हिसाब का क्वेश्चन है ये। अंडर रूल 1110 मेंशन भी किया गया है, सब रूल 2 में मेंशन किया है, the secretary of the government of the transport department, ठीक है, ये अपील here करेंगे, ठीक है, टैक्सीमीटर से रिलेटेड। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, हालांकि वहां पे आपको मिलेगा स्टेट गवर्नमेंट भी लिखा रहता है कहीं कहीं, बट स्टेट गवर्नमेंट खुद, अब स्टेट गवर्नमेंट होगा कौन, ये कौन डिसाइड करेगा, तो ऑब्वियसली ये आइडेंटिफाई कौन करता है, आपका रूल ही करता है, ठीक है। तो स्टेट गवर्नमेंट किसी को अपॉइंट कर सकती है on behalf of state government. Which of the following is the correct fee for the renewable of the permit on the contract carriage and maxi. अब ये जो क्वेश्चन है ना, ये पूछा गया है, BMVR का रूल 74 है, बट अगेन यहाँ पे अमेंडमेंट आया हुआ है, ये चेंज हो चुका है, बट इन्होंने पुराने वैल्यूज दे रखे हैं, तो अब ऑप्शन में ही आपको अगर सेलेक्ट करना है तो सी होगा, और नहीं तो आपको क्लेम करना है तो आप भेज सकते हो। जो 2017 का अमेंडमेंट है वहाँ पे ये दिखाया, दिखा देगा कि जो मोर देन 2 रीजन्स के लिए वहाँ पे 7000 है फॉर 5 ईयर, ठीक है। तो इट्स डिपेंड अपॉन यू, और यहाँ पे इन्होंने चेंज किया नहीं है, तो इसीलिए ये इस टाइप की चीज़ जो फी होती है नहीं पूछे जानी चाहिए, क्योंकि ये फ्रिक्वेंटली चेंज होती रहती है। बट आपके क्वेश्चन में काफ़ी जगह फी पूछा हुआ है, अब उनके दिमाग में क्या चल रहा था पता नहीं।
As per the rule 95(1 meter before fitted, अब ये भी मेंशन किया गया है टेस्टिंग इंस्टीट्यूट के पास जाएगा, BMVR 93 का 2 है, ठीक है, तो टेस्ट किया जाता है वहां पे कि हाँ भाई ठीक है, उसके बाद अप्रूवल मिलती है, लगाया जाता है उसको। Which rule deals with the suspension of suspension of agent licence, तो BMVR rule 108 का फर्स्ट क्लॉज है जो, तो ऑप्शन ऑप्शन आपका बी करेक्ट है। Who can inspect the complaint book kept in the permit holder under the rule 115। देखो सारे ही इन्होंने मेंशन कर रखे हैं यार, ये बहुत तुच्छे लेवल का एग्जामिनर मेरे हिसाब से, मतलब क्या ही कहूँ, मतलब इस टाइप के क्वेश्चंस नहीं बनाना चाहिए कि सब में उठा के बस रूल पूछ लो, इस रूल में क्या कहा गया है, इस रूल में क्या कहा गया, मतलब ऐसे क्वेश्चन बनाने हैं तो फिर क्या ही बनाया क्वेश्चन। तो यहाँ पे भी आपका ऑप्शन दोनों हैं, ठीक है, तो ऑल ऑप्शन, अरे सॉरी आपका ए एंड सी है, बी नहीं है, एनी पुलिस ऑफिसर नहीं होगा, ठीक है। एनी पैसेंजर जो होते हैं जो कंप्लेंट रिकॉर्ड करते हैं वो, और आपके assistant inspector of motor vehicle. Next जो आपका क्वेश्चन है, which rule provide code for conductor for the passenger, code of conduct, ठीक है, कोड ऑफ कंडक्ट की बात कर रहे हैं, कौन सा रूल प्रोवाइड करता है, तो दोनों प्रोवाइड करते हैं, स्टेज कैरेज के लिए कोई करता है, कोई motor cab and maxi cab के लिए करता है, बट यहाँ पे कुछ मेंशन नहीं है तो दोनों होगा। In public service vehicle a child of not less than the 12 year of age, तो उसका टिकट लगेगा हाफ, मेंशन है BMVR rule 112। और ये इस टाइप का क्वेश्चन आपको आरटीओ गुजरात में भी पूछा गया था, तो काफी कुछ आइडिया मिलता है इधर उधर का पेपर सॉल्व करने पे। कई सारे क्वेश्चंस यहाँ पे हैं जो कि उसके थीम पे बेस्ड हैं। What is the prescribed time limit for the disinfecting, तो भाई वंस इन द 2 ईयर, कहाँ पे मेंशन है आपके BMVR के 124 का सब रूल 4। अब ये सारे क्वेश्चंस देखो, एकदम जितने भी क्वेश्चंस आ रहे हैं सारे आपके रूल्स बेस्ड हैं, सेक्शन बेस्ड हैं, अगर आपको याद है तो ठीक है, नहीं तो गए काम से। As per the rule 126(1A minimum floor area, तो ये दिया गया है, ये भी बेस्ड है, बट ये एक्सपेक्टेड था कि इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। हालांकि मुझे नहीं पता कि मैंने एकदम यही क्वेश्चन पूछा है कि नहीं, बट इस टाइप के क्वेश्चन मैंने भी पूछे हुए हैं, आपके टेस्ट सीरीज में भी पूछा गया है, प्रैक्टिस क्वेश्चन में भी दिया गया था। द मैक्सिमम स्पीड लिमिट कितनी होती है, 24 टो वाली, कहां पे मेंशन किया गया है, 2161, ठीक है, तो ये सब क्लॉज डी है बेसिकली, वहां पे मेंशन किया गया है। जो आपका रूल 15 है, जो सॉरी रूल 15 नहीं क्वेश्चन 15 है, BMVR का जो रूल है आपका 131, इसमें मेंशन किया गया है एथोराइज्ड पर्सन में इंटर एनी बिजनेस, ठीक है, तो स्टेट गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के बिहाफ में स्टेट गवर्नमेंट कह सकती है किसी को भी कि आप जाके देख लो, इंस्पेक्शन कर लो, ठीक है, तो ऑप्शन मोर अप्रोप्रिएट ऑप्शन क्या है आपका ए है।
Which of the following statement regarding the attendant rule 210 already mention किया गया है, 210 है बीएमबीआर का रूल 210, ठीक है, तो 210 का 2, ठीक है, ये बाकी चीजें वहां पे मेंशन किया गया है। The age of attendant shall not be 20, तो एज ऑफ अटेंडेंट कितनी होनी चाहिए, दैट नॉट लेस देन 20, तो यहाँ पे 21 दिया गया है। ऑप्शन यहाँ पे नन ऑफ द एबव है। The attendant carry the trailer shall not be responsible to apply brake, गलत बात है, उसको ब्रेक भी अप्लाई करना होता है, ऐसा नहीं कि जरूरत पड़ गई तो बैठा रहेगा कहेगा अबे ड्राइवर तुम ट्रेलर को रोको। अब ट्रेलर को ड्राइवर कैसे रोकेगा भाई, वहां से ब्रेक वहां पे जाता ही नहीं है, ठीक है, जिसमें जाएगा वो तो उसका कंट्रोल ब्रेक उसके पास रहेगा, बट जहां पे ट्रेलर का जैसे ट्रैक्टर और ट्रॉली है, ठीक है, तो कैसे होगा उसमें, तो अगर कहीं पे ट्रेलर है तो ब्रेक लगाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसकी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, the claim tribunal may exercise all the power of civil code, कहां पे मेंशन किया गया है, 228 बीएमबीआर का rule 228। Appeal against the award claim tribunal shall be preferred to high court, ठीक है, हाई कोर्ट में जाता है 2491, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 154, अब इसमें मैं क्या ही डिस्कस करूं, सारा कुछ मेंशन कर रखा है रूल के हिसाब से। The claim tribunal may be chosen person having technical, हाँ कर सकते हैं, दो लोगों को कर सकते हैं, ये कहा गया है कि ताकि डीलिंग सही हो ना, अगर हर कोर्ट को टेक्निकलिटी रूल सब कुछ तो नहीं पता है, इसलिए वो कर सकते हैं एक्सपर्ट को। 231 में चीजें मेंशन किया गया है। The minimum age required to the driving transport vehicle is 20 year होता है, ये आपके मोटर व्हीकल एक्ट का क्वेश्चन है, 4 के सब क्लॉज 2 में मेंशन है, प्रोवाइडेड वाले में I think so. 1 hour ये टाइम, ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, ये सारे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हैं और कई बार मैंने पूछा हुआ है तो बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है, बाकी चीज़ें मैंने यहाँ पे मेंशन किया गया है। जहां पे मैं अमेंडमेंट मेंशन किया होगा ना, वहां पे उसकी बात अमेंडमेंट में किया गया होगा, 2019 का जो मोटर व्हीकल अमेंडमेंट है, इसलिए तो कई सारे क्वेश्चन आपके अमेंडमेंट से भी हैं। Licence issue to the drive drive और ट्रांसपोर्ट व्हीकल कैरियर गुड्स कैरेज 3 ईयर के लिए होता है और जनरल व्हीकल के लिए 5 ईयर के लिए होता है, सेक्शन 14 में मेंशन किया गया है। ऑलरेडी ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन थे, कई बार डिस्कस किए गए हैं, मुझे भी पता है आप लोग गलत नहीं किया होगा। मीडियम व्हीकल के बारे में पूछा गया है, तो मीडियम व्हीकल का डिफिनीशन जो आपका सेक्शन 2 का सबसेक्शन 23 है वहां पे दिया गया है। एलएमवी और एचएमवी के बीच का जो होते हैं उसे मीडियम व्हीकल कहते हैं, तो ये वेट है, इन दोनों के बीच का जो भी रहेगा वो आपका ऑप्शन रहेगा, तो इससे ज्यादा और 12 से कम कौन सा है आपका डी ऑप्शन है, मैं टिक नहीं किया था तो अब कर देता हूं। Question number 59, which of the following is consider goods goods under the sections.
टू का जो सबसेक्शन थ्री है, गुड्स किसे कहेंगे? तो कोई भी चीज होती है गुड्स कहते हैं एक्सेप्ट देन द लिविंग, मतलब हम हम हैं, पैसेंजर हैं, उसको छोड़ के और उसके पर्सनल सामान को छोड़ के उसको हम क्या कहेंगे, गुड्स कहेंगे। ये डेफिनेशन मेंशन किया गया है, तो option one is correct. In case of rejection of permit appropriate authority of the civil court may be, ठीक है, तो ये समन इशू कर सकते हैं ना, समन इशू कर सकते हैं। अब कोर्ट लाइसेंस और ड्राइविंग लाइसेंस और परमिट ये सब इशू नहीं कर सकती है, समन कर सकती है ऑफिसर को जिसने उसकी परमिट या लाइसेंसिंग या what ever that जो एक्सेप्ट नहीं किया है, मना किया करने से, तो उसको वो समन कर सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, no person shall drive in public place any motor vehicle with the left hand steering, left hand steering से नहीं ड्राइव कर सकता है जब तक कि वहां पे मैकेनिकल, ये देखो सेंसिंग लिख दिया है ना, अगर यहाँ पे सिग्नलिंग होता तो दोनों सही होता, मतलब यहाँ पे कहा गया कि मैकेनिकल या फिर इलेक्ट्रिकल सिग्नलिंग डिवाइस लगा होना चाहिए कि आप लेफ्ट हैंड व्हीकल चला रहे हो। हमारे देश में राइट हैंड व्हीकल चलती है, ऐसा इसलिए कई सारे लोग ऐसा कहते हैं कि नहीं अलाउ ही नहीं, नहीं अलाउ है बट कुछ मॉडिफिकेशन के साथ अलाउ है। सेक्शन 120 की बात कर रहे हैं, वहां पे मेंशन किया गया है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका 62, अ पुलिस ऑफिसर में authorise to removal of amendment, बहुत ज्यादा व्हीकल हैं कहीं पे तो वो अथॉराइज्ड है, ठीक है। बात करता है आपका जो बीपीएससी का रूल 193 है स्टेशनरी व्हीकल के बारे में कि बहुत सारी व्हीकल आपके रोड पे खड़ी हैं, तो ये इंपावर करता है। ये पावर उसको कहां से मिलती है, सेक्शन 127 से, जहां पे वो कहा जाता है कहीं पे व्हीकल है तो जो अथॉरिटी है उसको हटाने के लिए उसको पावर मिला हुआ है। तो ये दस टेन आवर तक अगर कहीं पे व्हीकल खड़ी है तो कोई भी अथॉरिटी उसको रिमूव कर सकती है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, for the purpose of section 132 who may ask to stop the motor vehicle, कौन आपसे कह सकता है कि मोटर व्हीकल रोक दो? तो भाई police officer in uniform, uniform में होना चाहिए, अगर यूनिफॉर्म में नहीं है तो आप नहीं कह सकते हैं, ठीक है। ये कहाँ पे मेंशन है, मोटर व्हीकल एक्ट के section ninety eighty eight section already mention किया गया, इसलिए मैंने मेंशन नहीं किया, बट उसका जो सब क्लॉज है वो मैंने मेंशन किया है ए एंड बी, तो option one is correct. Which of the following option come under the jurisdiction of central government to make the rule, ठीक है। तो इंस्टॉलेशन ये स्टेट गवर्नमेंट, अगेन ये भी स्टेट गवर्नमेंट, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में आता है, ठीक है। कहां पे है, 137 के 6 में मेंशन किया गया है। जैसे एग्जाम्पल कि मान लीजिए कहा जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कि डॉक्यूमेंट अब आप डिजी लॉक में या सॉफ्ट कॉपी दिखा सकते हो, तो ऐसा कोई स्टेट तो नहीं कह सकता नहीं कि हमारे स्टेट में तो हार्ड कॉपी दिखाना पड़ेगा, तो वो ज्यूरिडिक्शन स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट के पास होता है।
मतलब ज्यूरिडिक्शन का मतलब है कि किससे रिलेटेड रूल सेंटर बना सकता है, किससे रिलेटेड रूल स्टेट गवर्नमेंट बना सकता है। Hit and run case, hit and run case के बारे में इन्होंने कहा है कि एफर्ट लगा के पता कर लिया आपने, नहीं। हिट एंड रन का मतलब यही होता है ना कि हिट किया, रन किया, फरार हो गया, पता ही नहीं चला किसने एक्सीडेंट किया, तो उसे हम कहते हैं हिट एंड रन। तो नहीं एक्सीडेंट करने वाले का पता चलेगा, नहीं एक्सीडेंट करने वाली व्हीकल का पता चलेगा उसमें। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, licensing authority may refuse to issue the driving licence without giving the opportunity to being heard if, अगर उसे लगता है कि तुम एकदम से दारूबाज आदमी हो या तुम मर्डर करके फरार होने के लिए व्हीकल का यूज करते हो, बस मतलब मजाक कर रहा हूं, बट ये दोनों चीजें हैं उस केस में आपको ड्राइविंग लाइसेंस वो मना कर सकते हैं बिना आपकी बात सुने। आपके पास ये पावर नहीं है कि आप कहो कि मेरा आर्ग्यूमेंट भी सुनो। हालांकि बाकी आम आदमी के केस में उन अगर वो मना करते हैं तो आपकी बात सुनना पड़ेगा उनको। नेक्स्ट क्वेश्चन है 67, the settlement was made insurer. देखो भाई, सेटलमेंट तब तक इंश्योरर और इंश्योर्ड आदमी के बीच में नहीं हो सकता तब जब तक कि थर्ड पार्टी जिसका एक्सीडेंट हुआ है उसको उसमें इन्वॉल्व नहीं किया जाए, तब तक वो वैलिड नहीं माना जाएगा। ये कहां पे मेंशन है? ये मेंशन है आपके सेक्शन 153 के 1 में, ठीक है। तो ऑप्शन 1 is correct. आपको पता है इंश्योरेंस वाला पूरा चैप्टर ही 2019 वाला अमेंडमेंट में हटा के चेंज कर दिया गया है, इसलिए आप अमेंडमेंट ही देखना इस केस में। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, फॉर्मूला गिवन टू कंप्यूट। ये फॉर्मूला है बेसिकली यहाँ पे जो आपसे पूछा गया है वाई, ये बेसिकली है कर्टेल्स लेंथ, मतलब जो रूट है उसकी लेंथ है। यहाँ पे ए का मतलब होता है जो इस सबसेक्शन का मतलब कितना अमाउंट है वो, और मतलब सेक्शन 103 के 4 सबसेक्शन की बात कर रहे हैं। और आर जो यहाँ पे होता है total length covered in the permit, permit में जितना लेंथ कवर्ड है जहां तक जाने आने की परमिशन दिया गया है वो, तो ऑप्शन हो जाएगा ये। Which of the following statement is are correct, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो ऑप्शन है आपका सेकंड, केवल दो सही है। ट्रिप का मतलब क्या होता है? जाना आना नहीं, ट्रिप का मतलब होता है एक बार ए है बी है, यहां से यहां गए और फिर वापस आए, तो ओरिजिनल स्टेट पे आ जाएंगे, उसे हम कहते हैं ट्रिप। तो ऑप्शन हो जाएगा आपका बी। ये कहाँ पे के यूज होता है? जो ओला उबर से रिलेटेड जो रूल्स आया हुआ है उसमें। नेक्स्ट जो आपका the person aggrieved by the order issued under the section 45 refuse of the registration की बात कर रहे हैं, तो 30 डेज के अंदर मोटर व्हीकल का जो एक्ट है 57 वहां पे मेंशन किया गया है, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस हैं सिंपल सिंपल, तेजी से थोड़ा आगे बढ़ेंगे। Which section deal with the driver reference training, मतलब ये अमेंडमेंट में आपके मेंशन है, 2019 का जो अमेंडमेंट आया है वहां पे आप देखोगे जो सब सेक्शन 2 है जहां पे डिफिनीशन की बात किया जाता है, ठीक है। तो डिफिनीशन की बात किया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा आपका सी नाइन ए, ठीक है, तो नाइन ए, ठीक। क्वेश्चन नंबर 72 है कि अगर किसी ऑफेंस का कोई पेनल्टी नहीं है तो फिर आपसे कौन सी पेनल्टी ली जाएगी, तो ये मेंशन किया गया है सेक्शन 177 में, ठीक है। तो क्या है, फर्स्ट ऑफेंस होगा तो अप टू 500 और सेकेंड ऑफेंस होगा तो अप टू 1000 रुपीज आपको चार्ज किया जाएगा। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है, पनिशेबल पनिशमेंट कितने का दिया जाएगा, तो अप्रोप्रिएट ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, no driving licence issue और renew under the motor vehicle act shall be valid unless it has been issued a unique driving, मतलब एक बनाया गया ना 2000 जो 19 का अमेंडमेंट आया है उसमें एक इंसर्ट कर दिया गया है सेक्शन that is 25A और कहा गया है कि नेशनल रजिस्टर ऑफ ड्राइविंग बनाया जाए बनाया गया है, उसमें सबका पहले यूनिक नंबर वहां से जनरेट होगा तभी आपका वो वैलिड माना जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, as per the section 56(1 का जो ए है, मतलब सब सेक्शन 1 का सब क्लॉज ए है, उसके बारे में बात ये कर रहे हैं। क्या है, ऑटोमेटिक टेस्टिंग सेंटर, ये फिटनेस की बात किया हुआ है यहाँ पे, तो वो कौन करता है, ये भी आपको मिल जाएगा अमेंडमेंट में। किसमें मिलेगा, अमेंडमेंट में मिलेगा, ठीक है। तो D option is correct. 75, which authority of the following was waive any मतलब any condition for the stage carriage. Stage carriage होता है ना जो टैक्सी वैक्सी चलती है ना, कि किसी आदमी को कहीं पे चढ़ाया, कहीं पे उतारा, कहीं पे चढ़ाया, उस टाइप की चीजें हैं। तो बात कर रहे हैं हम सेक्शन 72(2 की अमेंडमेंट में दिया गया है। अमेंडमेंट में जो प्रोवाइडेड होता है, पहले क्या होता है, सेक्शन होते हैं, सब सेक्शंस होते हैं, फिर और कुछ ऐड करना होता है तो वहां पे प्रोवाइडेड करके कि हाँ भाई ये बात रहेगी तब ऐसा रहेगा, वो करके हम लिख देते हैं। तो वहां पे बी है, प्रोवाइडेड वाले में मेंशन है। Question number 76, every person above, कितना एज की बात कर रहे हैं, तो 4 साल से ऊपर है, ये भी अमेंडमेंट में मेंशन है आपके मोटर व्हीकल एक्ट के सेक्शन 129 जो 2019 का अमेंडमेंट है वहां पे देखोगे तो except then the Sikh community के लोग जो टर्बन पहनते हैं उनको छूट है, बाकी सबको पहनना पड़ेगा। अब अगेन यहाँ पे आपका है क्वेश्चन 110A 2019 का अमेंडमेंट है, which section of motor vehicle act amend empower the central government to direct the manufacturer to recall. किस केस में रिकॉल किया जाएगा? कई बार देखा जाता है कि वो लोग रूल्स रेगुलेशन फॉलो नहीं कर रहे हैं तो गवर्नमेंट अब उनको रिकॉल कर देगी। कोई डिफेक्ट्स है, कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से लगता है कि रोड सेफ्टी कंप्रोमाइज होगी, रोड यूजर की लाइफ कंप्रोमाइज होगी, तो गवर्नमेंट कहेगी भाई चलो तुम इस पूरे मॉडल को हटाओ मार्केट से। क्वेश्चन नंबर 78 है, ये भी न्यू इंसर्ट है। As per the explanation of section 134 A person who was render emergency medical care, मतलब गुड समरिटन की बात कर रहे हैं, खूब हमने डिस्कशन किया है, अब यहाँ पे जरूरत नहीं है। उसके राइट्स के बारे में डिस्कशन मैंने किया, एक सेपरेट से पूरी वीडियो है गुड समरिटन के ऊपर, आप सर्च करोगे गुड समरिटन Manu Academy मिल जाएगी। The consequences of drunken and driving क्या होते हैं कॉन्सिक्वेंसेस, तो भाई यहाँ पे तो यही है कि टेन थाउजेंड रुपीज का पनिशमेंट मिलेगा, बट यहाँ पे आपको सिक्स मंथ की जेल हो सकती है पहले बार के ऑफेंस में, और टेन थाउजेंड का वो होगा। अगर सेकेंड टाइम ऑफेंस करते हो तो थ्री ईयर की जेल हो सकती है और पंद्रह हजार का जुर्माना, या फिर दोनों साथ हो सकता है, ठीक है।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, who has the power to make rule regarding the overhand. मुझे लगता है कि यहाँ पे ओवरहैंग होना चाहिए था, कि जो बॉडी बाहर निकल रही होती है ओवरहैंगिंग की बात करना चाहिए था, बट मुझे नहीं पता क्योंकि ये वर्ड मुझे कहीं नहीं मिला, मतलब सीएमवीआर में, मोटर व्हीकल एक्ट में, बीएमवीआर में, तो मुझे लगता है यहाँ पे ओवरहैंगिंग होना चाहिए था। और ओवरहैंगिंग मतलब इन शॉर्ट डिजाइन की बात कर रहे हैं, तो व्हीकल डिजाइन से रिलेटेड रूल कौन बना सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट बना सकती है। No person shall be liable to conviction for the offence due to the failure of produce, ये सारी चीजें हैं। सेक्शन ऑलरेडी मेंशन किया गया है यहाँ पे, तो मोटर व्हीकल एक्ट के अमेंडमेंट मेंशन है, मतलब सेवन डेज, ठीक है। तो अगेन देखो आप, बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें सेक्शन सेक्शन से इन्होंने पूछ लिए हैं। अब मुझे लगता है हंड्रेड क्वेश्चन बनाना था, इनको पसीना आने लगा तो सोचा यार कॉपी पेस्ट मारो और फिल इन द ब्लैंक्स कर दो सबको। As per the explanation of section 199 offence by the companies, तो डायरेक्टर मतलब होता है पार्टनर, वहां पे मेंशन किया गया है, साफ साफ मेंशन किया गया है कि डायरेक्टर मतलब होता है पार्टनर। कहां पे मेंशन किया गया है, आपका जो सेक्शन 1192 का सब क्लॉज बी है वहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who may require any person driving on the motor vehicle in the public place provided one or more specimen of the breath test, ठीक है। तो यहाँ पे ऑल हो जाएगा, कोई police officer in uniform, any authority authorised by the motor vehicle department, सारे हैं, मेंशन किया गया है आपके सेक्शन 2031 में। तो ये सारे क्वेश्चन सेक्शन से रिलेटेड हैं, बट मैंने पहले ही कहा था कि जो मोटर व्हीकल अमेंडमेंट है 2019 का वो बहुत आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखो 20 से 30 क्वेश्चन तो उसी से हैं, तो अगर आपने किए होंगे तो कर पाओगे, अदरवाइज तो कोई बात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fact regarding the refusal of providing specimen, मतलब आप ब्रेथ टेस्ट देने से मना कर देते हो तो पुलिस के पास ये पावर होता है कि वो एज्यूम कर सकते हैं कि आपने दारू पिया हुआ है, आपको अरेस्ट कर सकते हैं। अरेस्ट करके पुलिस स्टेशन में आपका जब टेस्ट किया जाएगा तो वो टेस्ट एडमिसिबल होगा एज अ प्रूफ, जो भी उसका रिजल्ट आएगा। जनरली आप लोगों ने सुना होगा कि पुलिस थाने में दिया गया बयान कोर्ट में एडमिसिबल नहीं होता है, पर यहाँ पे मोटर व्हीकल एक्ट में होता है इस केस में जब आप पढ़ते हो, ठीक है। तो ये दोनों लोग प्रेजेंट नहीं रहेंगे तो भी आपके जो बयान लिया गया है वो एडमिसिबल होगा। क्वेश्चन नंबर 85 है, अगेन ये क्वेश्चन गलत दिया गया है क्योंकि ये जो अमाउंट लिखा गया है ना ये 2019 में चेंज कर दिया गया, इसको एक लाख कर दिया गया है कि अगर एक लाख से कम की अमाउंट है तो उस डिस, उस डिस्प्यूट में आप अपील नहीं कर सकते हो, ठीक है। बट टेन थाउजेंड यहाँ पे दिया गया, टेन थाउजेंड है बट ये ओल्ड है, पुराना है, पुराने वाले में टेन थाउजेंड मिलेगा, दो हज़ार उन्नीस वाले में आपको एक लाख मिलेगा।
86, a claim tribunal में अलाउ, तो claim of additional simple interest के साथ सेक्शन 171 ये दे सकते हैं। नेक्स्ट है आपका 87, a person driving a motor vehicle fail to drawn to the side, मतलब इमरजेंसी व्हीकल को आप ब्लॉक कर देते हो ना, इसका मतलब यही है, ब्लॉक करने से रिलेटेड है, तो फाइन आपको 10,000 लगाया जाएगा। इस फाइन को स्टेट गवर्नमेंट चेंज कर सकती है। कई सारे स्टेट में ये अलग अलग भी है, बट बिहार में टेन, दस हजार ही है। कहाँ पे है? वन नाइन फोर ई में, ठीक है। जो 2019 का अमेंडमेंट है ये उसमें न्यू इंसर्ट है, कौन सा? Section 194 E. Question number 88, which of the following authority issue the trade certificate? तो रजिस्टरिंग अथॉरिटी करती है, सीएमबीआर 29 रूल में मेंशन्ड है। The motor vehicle uses for the carriage of goods having the maximum mass, ये ऑलरेडी मेंशन है, एन वन व्हीकल कैटेगरी में आता है, सीएमबीआर में मेंशन किया गया है आपके रूल टू पी में। नेक्स्ट डिफिनीशन है ना, बेसिकली किसी भी एक्ट या रूल की बात करें तो उसमें जो पहला रूल या सेक्शन होता है, एक्ट की बात करें तो सेक्शन, रूल की बात करें तो रूल, जिसमें कहा जाता है कि हम इसको ये वाला रूल कहेंगे, उसका नॉमेनक्लेचर होता है, और सेकेंड में डिफिनीशन दिया गया रहता है, तो ये डिफिनीशन वाला पोर्शन है। A person who has international driving permit may drive, मतलब जनेवा कन्वेंशन की बात कर रहे हैं हम, दिया गया है आपके रूल टू आर में, ठीक है, वन एटी नाइन के। तो कोई भी कंट्री जो उसका पार्ट होती है वहां पे आप ड्राइव कर सकते हो, तो बहुत सारी कंट्री पार्ट है। An applicant for the obtaining, ये सेवन डेज होता है, सेवन डेज को आपको ट्रेनिंग रहनी चाहिए। For the purpose of rule 11 preliminary test की बात कर रहे हैं तो 60% आपको लाना होता है, इलेवन ए में मेंशन किया गया है। As per the rule 50 amendment of the test to the compensate the driving rule regulation whatever that that is one month पुराना होना चाहिए, तो आपको ड्राइविंग टेस्ट मतलब देने को मिलेगा फाइनल ड्राइविंग लाइसेंस के लिए। यहाँ पे फॉर्म को मैच करना है तो एक आप मैच कर पाओगे, कोई सा एक आपको पता ही होगा कि जो ड्राइविंग लाइसेंस होता है वो सिक्स पे होता है, बट एक आपने मैच कर लिया कौन सा, सी का वन, तो बस हो गया आपका सारा मैच कर जाएगा ऑटोमेटिकली। नेक्स्ट जो है आपका, और ये सारी चीजें जो फी है और ये है, ये आपका जो वेबसाइट है ना वाहन सेवा, वहां से आप देख पाओगे, क्योंकि ये चेंज होते रहते हैं, फी स्पेशली चेंज होती रहती है और बाकी जगह अपडेट होती नहीं है, वहां पे अपडेट करते हैं वो। द रूल 21 CMVR की बात कर रहे हैं हम, empower the licensing authority to suspend और रिवोक द लाइसेंस, वो कर सकते हैं suspend revoke. In in case of the appeal made under the rule 29 against CMVR की बात कर रहे हैं तो 45 डेज के अंदर सेटलमेंट होना चाहिए, ये मेंशन किया गया है आपका 32 में, ठीक है। ये जो केस होती है 29 के अंदर उसका 45 डेज के अंदर सेटलमेंट हो जाना चाहिए। यहाँ पे मैचिंग है, फी की मैं बात कर रहा हूं तो आप यहाँ पे मैंने मेंशन भी कर दिया, परिवहन सेवा वेबसाइट है, वहां से आप इसको देख सकते हो। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा आपका बी। अब हम धीरे धीरे लास्ट की तरफ बढ़ गए हैं, 98 है, who is exempted from the, कौन एग्जेम्प्टेड होता है, डीलर, डीलर के पास होता है ट्रेड सर्टिफिकेट ना, तो उसको रजिस्ट्रेशन नहीं कराना पड़ेगा। बेचारा आप डीलर कितना रजिस्ट्रेशन करवाएगा व्हीकल का, तो जेन्युइन नहीं लगता है।
Where the registering authority refuse to issue the trade certificate shall be refund 50%, ठीक है, ये कहाँ पे है, CMVR 36 में मेंशन किया गया है। अगेन CMVR 41 का है, तो यहाँ पे है डेमोन्स्ट्रेशन के लिए कहीं पे गई हो, वहां पे motor vehicle which use with trade certificate. यहाँ पे देखोगे तो बहुत सारे दे रखे हैं कि कहाँ पे मैंने माने आप मैन्युफैक्चरिंग से आ रही हो, वर्कशॉप से आ रही हो, पेंटिंग ऑफिस से आ रही हो, कहीं से भी आ रही हो, आपके पास ट्रेड सर्टिफिकेट है तो आप उसको रोड पे ही लेके जाओगे, उड़ा के तो लेके जाओगे नहीं। तो ऑब्वियसली आप उसको रजिस्टर तो नहीं करवाने जाओगे ना कि चलो एक जगह से पेंट हो गई अब धुलने जा रही है दूसरे जगह पे, तो आप उसको पेंट आप रजिस्टर करवा के लेके जाओ, क्योंकि व्हीकल तो नहीं है, तो नई का रजिस्ट्रेशन नहीं होता, ट्रेड सर्टिफिकेट से काम चल जाता है। तो दोनों ऑप्शन सही होंगे। तो this is the end of this video. और एक चीज मैं और आपको बता देता हूँ, लास्ट में और शुरू में भी दोनों जगह की बातें हैं ये, कि कुछ क्वेश्चन में हो सकता है ये प्रोविजनल आंसर है, कुछ क्वेश्चन में हो सकता है कि थोड़े बहुत डिफरेंसेस आ जाएं मेरे हिसाब से और आपका जो बीपीएससी है उसके हिसाब से, तो वो हम बाद में देख लेंगे। चलिए, all the best, good luck.